जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ ज्योतिष Acharya Dr Sandhya Saxena, Maa Laxmi Jyotish Adhyatmik Sansthan की तरफ से आप सभी का हार्दिक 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 अभिनंदन करती हूँ। ये समय बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही अच्छा है। ये है कार्तिक का महीना और आज है कार्तिक की तृतीया। तो आज मंगल के बहुत सारे उपाय आपको बताए थे मैंने कल ही वीडियो में, आप उसे कर सकते हैं। मैंने वीज़ा पाने के और भी मनोकामना पूर्ति के, प्रेम विवाह तक के मैंने उपाय कल के वीडियोस में डाले थे, आप उसको देखते रहिएगा। मेरे तीन चैनल हैं यूट्यूब पे, Maa Laxmi Jyotish By Sandhya Saxena, दूसरा चैनल है Psychic Reader Dr Sandhya Saxena और तीसरा चैनल है astro doctor Sandhya Saxena blog. इन तीनों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के अगर आप कर लेते हैं तो आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते हैं। तो आप सभी का स्वागत है, वो सभी लोग जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, जो मुझसे जुड़े हुए हैं, जो मेरे नोटिफिकेशन पे मेरे वीडियोस को देखते हैं, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और महादेव से, गणेश जी से प्रार्थना है, माँ काली बगला माता से कि मेरे समस्त सब्सक्राइबर्स उन पे कृपा करें, कृपा करें, कृपा करें। आज मैं आपको बताऊंगी तुलसी का उपाय। तुलसी जो है हमारे सभी के घर में होती है। तुलसी का एक खास उपाय बताऊंगी। तुलसी को घर में रखना बहुत ज़रूरी होता है यदि आप हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं तो। यदि घर की तुलसी मुरझा जाती है, काली हो जाए, जल जाए, झड़ जाए, तो सीधे सीधे मान के चलिए कि घर की स्त्री को या घर के कमाने वाले सदस्य पे कोई ना कोई कष्ट आता है। तुलसी का हमेशा हरा भरा रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पे घर की तुलसी बार बार जल जाती है, अपने आप ही सूख जाती है, झड़ जाती है, ख़राब हो जाती है, गल जाती है, तो आप मान के चलिए कि आपके घर में कोई ना कोई दृश्य अदृश्य शक्ति है जो आपके घर पे नेगेटिव इफेक्ट डालती है। तो तुलसी पे मैं आज आपको प्रयोग बता रही हूँ, आपको इस पवित्र दिनों में करना है। और आपको पता है तुलसी विवाह भी एकादशी पे होगा, आने वाली एकादशी में। और 24 अक्टूबर की शाम को 5 बजे से लेके 25 अक्टूबर को शाम को 5 बजे तक अमावस्या तिथि दिवाली की लगेगी, क्योंकि 25 अक्टूबर को शाम के 5 बजे के बाद प्रतिपदा लग जाएगी, इसलिए 24 अक्टूबर की ही शाम को दीपावली में दिवाली पूजन होगा, लेकिन वो दिवाली जो है 24 और 25 दोनों दिन रहेगी। और 25 अक्टूबर को शाम को 4 से 5 बजे के बीच में सूर्य ग्रहण भी रहेगा, तो आपका दिवाली और सूर्य ग्रहण एक ही साथ पड़ रहा है। 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण भी पड़ रहा है, ये भी बता रही हूँ। तो सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण बहुत ही खास होते हैं, खास मनोकामना की पूर्ति के लिए। आपको समझ में आ गया? तो अब हम तुलसी की बात कर रहे थे, वो मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन उससे पहले एक wish थी। विभा चाहती हैं कि उनकी गवर्नमेंट जॉब लग जाए, लक्षिता चाहती है उनका प्रेम विवाह हो जाए, और मृदुला चाहती हैं कि उनकी गवर्नमेंट जॉब हो जाए, और मैं चाहती हूँ मेरा घर बन जाए <laughs> मेरा जो एक संस्था के लिए मुझे बनाना है। तो हम सभी के और जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, हम सबकी जो भी इच्छाएं हैं भगवान श्री गणपति आपकी पूरी करने के लिए धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। माँ कालिका का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। तो तुलसी के पेड़ के, के एक पेड़ आप खरीद के ले आइए और संकल्प लेके दे के आइए कि हे माता तुलसी, मैं आपको अपने घर में स्थान दे रही हूँ। अगर ऑलरेडी आपके घर में तुलसी का पेड़ है तो उसको वो ठीक है, उसमें थोड़ा सा नीचे गड्ढा कर देना है। गड्ढा कर देने के बाद आपको उसमें तुलसी के पेड़ में थोड़ा सा जो है एक छोटी सी पन्नी में थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा सिंदूर डाल के गाड़ दीजिए। और उसके बाद एक तरह से ये सिंदूर आपने माता तुलसी को दे दिया है और उनसे ये कहना है कि जैसे जैसे आपको मैंने ये सिंदूर दिया है आपके जो है, क्योंकि वो किसको मानती हैं, वो भगवान शालिग्राम को अपना पति मानती हैं। तो मैंने आपको शालिग्राम माता, मैंने तुलसी माता आपको शालिग्राम देवता का पत्नी मानते हुए आपको ये सिंदूर दिया है धारण करने के लिए। तो जैसे जैसे आपके सिंदूर शालिग्राम देवता के नाम का आपके मांग में सजा रहे, वैसे वैसे मेरी कामना भी सजी रहे और मेरी मनोरथ पूरी हो जाए। आपकी जो भी इच्छा है वो बोल दीजिएगा। साथ में आप एक रुपये का सिक्का भी रख सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि मैं मिट्टी में नहीं गाड़ना चाहती हूँ तो फिर आप उसको जो है एक पन्नी में बांध के माता तुलसा को एक चुन्नी लगाकर और चुन्नी से माता तुलसी के जड़ के पास नीचे बांध भी सकते हैं। बांध दीजिए, साथ में एक रुपये का सिक्का बांध दीजिए अपनी मनोकामना बोल के। आप ये काम को कब करोगे? आज मंगलवार है, आज कर लो, आज करना बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप आज नहीं कर सकते हैं तो फिर आप इस प्रयोग को शुक्रवार को कर लेना, लेकिन ये महीना बहुत अच्छा है कार्तिक का, भी कर लीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा और आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और खुश रहिए। कोई समस्या हो तो व्हाट्सअप कर सकते हैं। और जो मैंने आपको बताया यूट्यूब पे मेरे तीन चैनल हैं, और आपको कोई समस्या हो, फ़ोटो रीडिंग फ्री होती है, नाम हाथ दिखाने के लिए, फ़ोटो रीडिंग कराने के लिए, फेस रीडिंग कराने के लिए आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।